जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग WEEKLY ANALYSIS करने वाले हैं NIFTY का, साथ ही में NIFTY के साथ IT index और जितने भी मेन इंडाइसिस हैं उन सभी का, banknifty का WEEKLY ANALYSIS हम एक और वीडियो में करेंगे और साथ ही में banknifty के जो मेन कंपोनेंट्स होंगे, कुछ स्टॉक्स होंगे, उन सभी का हम नेक्स्ट वीडियो में एनालाइज करेंगे। बट आज की इस वीडियो में हम मेनली NIFTY और NIFTY के जितने भी इंडाइसिस हैं, IT index हो गया, मेटल इंडेक्स हो गया, इन सब का एनालिसिस करेंगे, देखेंगे पिक्चर क्या कह रही है, मार्केट क्या कर सकता है और मंथली WEEKLY चार्ट पे क्या पैटर्न्स बनाई दे रहे हैं, हमें दिखाई दे रहे हैं वर्ल्ड मार्केट में और इंडियन मार्केट्स में। तो चलिए दोस्तों, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं लगभग 4000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, टेलीग्राम पे बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी और कल लाइव स्ट्रीम में भी आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि पर्सनल ट्रेड ग्रुप जो है, जो जहाँ पे मैं जो ट्रेड करता हूँ या फिर मेरी टीम जो ट्रेड करती है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मैं स्ट्रिक्टली आपको बोलता हूँ कि we are not SEBI registered और ना ही वहाँ वो कोई कॉल सर्विस है, ना ही कोई बाय सेल कॉल्स आपको वहाँ पे मिलते हैं, कुछ भी नहीं मिलता। वो सिर्फ आप लोग जो इतना रिक्वेस्ट करते हो कि भाई आप लेवल्स इतने बताते हो कि आप खुद ट्रेड करते हो, तो वो जो भी मेरा ट्रेड होता है, सेटअप मेरे को दिखाई देता है किसी स्टॉक में, किसी इंडाइसिस में, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो अकाउंट बनाने के साथ आप ओपन कर सकते थे, अगर आप अकाउंट ओपन करते हो तो आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। बट बहुत सारे लोगों की दिक्कत हो रही थी कि वो और नए अकाउंट ओपन नहीं करना चाहते, तो, तो हमने मंथली और क्वार्टरली जो है अब मेंबरशिप प्लान स्टार्ट कर दिया है इस लिंक के थ्रू, जो टेलीग्राम ग्रुप नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने लिंक डाल दिया है, आप लोग डायरेक्टली ज्वाइन ले सकते हैं मंथली या क्वार्टरली मेंबरशिप की। और वहाँ पे कुछ नहीं, जो भी मेरा ट्रेड होगा वो ट्रेड लेने के बाद आप लोगों से मैं शेयर करूंगा किस प्राइस पे मैंने लिया, क्या मेरा टारगेट है, क्या मेरा स्टॉप लॉस होगा, और आप उससे सीख सकते हैं, कुछ नॉलेज गेन कर सकते हैं। आप देखिए मैंने वो क्यों बाय किया, आप चार्ट पे ढूंढने की कोशिश कीजिए, वो रीजंस ढूंढने की कोशिश कीजिए मैंने क्यों बाय किया, क्योंकि जब तक आप खुद नहीं ढूंढोगे, जब तक आप खुद वो रीजंस नहीं जानोगे कि मार्केट में प्राइस एक्शन किस तरीके से वर्क करता है, क्यों वर्क करता है, तब तक कोई मतलब नहीं है। ठीक है, ये वीडियोस मैं जितनी मर्जी बनाता रहूँ, वीडियोस में मैं प्राइस एक्शन के बारे में कितना मर्जी बोलता रहूँ, बट जब तक आप खुद चार्ट पे साथ टाइम स्पेंड नहीं करोगे, चार्ट के साथ नहीं बैठोगे, तब तक आपके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है मार्केट में लंबे टाइम तक प्रॉफिटेबल होना। ठीक है, खैर ये सारी बातें हो गई। अब हम चार्ट की तरफ आते हैं। सबसे पहले हम डाउ जोन्स का एक चार्ट देखते हैं। डेली चार्ट अगर मैं डाउ जोन्स का देखता हूं तो एक करेक्शन आया था डाउ जोन्स में। फिबोनाची रिट्रेसमेंट हम लगाते हैं डाउ जोन्स के ऊपर, तो एक क्लियरली डाउ जोन्स में फिबोनाची का जो मिड लाइन है इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिला और उसके बाद एक रीटेस्ट हुआ आज के दिन, हमें जो ये लो लगता हुआ दिखा है। कल यूएस के जॉब डेटा आए, extremely strong job data numbers से एक्सपेक्टेशन को लगभग थ्री एक्स बीट किया है और इतने स्ट्रॉन्ग जॉब डेटा नंबर्स के साथ बहुत सारे लोग अब जो है टेंशन में आ गए कि भाई फेड अब ज़्यादा रेट हाइक कर सकता है, क्या कर सकता है। तो मार्केट में थोड़ा बहुत वीकनेस हमें देखने को मिली। अगर आप फ्यूचर्स इस वक्त देखें डाउ और एस एन पी के, डाउ जोन्स लगभग डेढ़ सौ पॉइंट, नैसडेक लगभग डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर था, डाउ जोन्स पचास पॉइंट नीचे था। और अगर आप देखें nifty इस वक्त लगभग दस बीस पॉइंट नीचे एस जी एक्स nifty दिखा रहा है, तो ज़्यादा कोई बड़ा गैप डाउन हमें ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है अभी तक के लिए, ठीक है। रही बात nifty की, तो nifty में अगर आप एक चीज़ क्लियरली दिखाई दे मंथली चार्ट में, तो हमें एक चीज़ क्लियरली दिखाई दे रही है कि मंथली चार्ट के ऊपर nifty एक 2000 पॉइंट की रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। ऊपर की साइड 18,600, नीचे की साइड लगभग 16,500-400 की रेंज, ठीक है। तो लगभग 1800-2000 पॉइंट की रेंज में nifty जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है। अब प्राइस एक्शन का नियम क्या कहता है? प्राइस एक्शन का नियम ये कहता है जब भी मार्केट एक रेंज में कंसोलिडेट करता है, आइदर साइड, ऊपर की साइड या फिर नीचे की साइड, जब वो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा तो आपको क्या मिलेगा, एक मोमेंटम उतना मिलेगा जितना बड़ा चैनल होता है, ठीक है। हिस्टोरिकली क्या हो रहा था अगर हम देखें, मार्केट एक महीने कंसोलिडेट किया, ब्रेकआउट दिया, दो महीने कंसोलिडेशन दिया, ब्रेकआउट दिया, फिर दो महीने कंसोलिडेशन दिया, फिर ब्रेकआउट दिया। तो इस तरीके से मार्केट जो है वो काम कर रहा था। बट अभी का ये जो कंसोलिडेशन फेज है ये लगभग चार से पाँच महीने एक्सटेंड हो चुका है और ये नवंबर जो फरवरी मंथ की कैंडल है वो भी एक काइंड ऑफ डोजी अभी तक बनी है। तो हमें क्या वेट करना है, आपको एग्रेसिव सेलिंग करनी है। मैं मंथली चार्ट की बात कर रहा हूँ, पोजिशनल वाइज बात कर रहा हूँ, तो आपको अट्ठारह हज़ार जो है सोलह हज़ार पाँच सौ के लेवल को नीचे की साइड टूटने का वेट करना है। आपको एग्रेसिव बाइंग करनी है, आपको 18,600 के टूटने का लेवल का वेट करना है। जैसे ही ये 1800 पॉइंट 2000 पॉइंट की रेंज टूटेगी, आप प्लॉट कर लीजिएगा ऊपर की साइड में अपना टारगेट लगभग 20,200 ऑन the upside में। अगर ये ऊपर की साइड ब्रेक होता है, अगर ये नीचे की साइड ब्रेक होता है तो 14,500 तक के, 14,600 तक के लेवल्स हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये पोजिशनल वाइज हम मंथली चार्ट पे एक चीज़ देख सकते हैं। अब थोड़ा लोअर टाइम फ्रेम पे आते हैं और हम आते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे। वीकली टाइम फ्रेम पे अगर हम आते हैं तो एक चीज़ हमें क्या यहाँ पे पैटर्न दिखाई दे रहा है, मार्केट ने क्या किया, इस एरिया को ब्रेकआउट दिया।
ठीक है, ये जो पैटर्न बना रहा था market lower highs lower lows का, इसको ब्रेकआउट दिया। Then after breaking this out market ने इसे रीटेस्ट किया। इस ब्रेकआउट का हमें एक रीटेस्ट देखने को मिला। उसके बाद फिर मार्केट ने ऊपर जाने की कोशिश करी, बट अभी दोबारा से कोई एक स्ट्रॉन्ग कैंडल हमें बाइंग की साइड नहीं बनती हुई दिखाई दी है। अब हमें क्या करना है, अगर ये जो लोज हैं, ये स्विंग लोज, ये स्विंग हाइज अब बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्रिटिकल हो जाते हैं प्राइस एक्शन के ऊपर, ठीक है। तो nifty के लिए क्या आपको करना है, 17,250 के नीचे अगर nifty निकलता है तो आप लोग कहां तक का टारगेट ले सकते हो, एक 16,800 तक का ऑन the weekly basis यहां पे मैं बता रहा हूं, ठीक है। एग्रेसिव सेलिंग आपको कहां पे आती हुई दिखाई देगी, अगर 17,250 टूटता है तो 18,850 तक की आपको एग्रेसिव सेलिंग आती हुई दिखाई देगी। अगर अठारह हज़ार आठ सौ, सोलह, सोलह हज़ार आठ सौ का लेवल टूटता है, then हम लोग कहां तक आ सकते हैं, एक बार के लिए 16,400 तक के लेवल्स को टेस्ट करते हुए दिखा सकते हैं। Then हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक डबल बॉटम पैटर्न बनता है, फिर उसका ब्रेकआउट होता है, किस तरीके से क्या होता है, बट ये अभी के लिए पॉसिबिलिटीज दिखाई दे रही हैं। एग्रेसिव बाइंग आपको कहाँ पे करनी है, ऑन the weekly chart में क्या कौन सा लेवल दिख रहा है, 17,800 का लेवल दिख रहा है। इसके ऊपर अगर मार्केट जाता है, इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है एक बार के लिए, तो आपको एग्रेसिव बाइंग जो है वो दिखाई देगी on the weekly time frame basis. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको वॉच आउट करके रखने हैं। IT index की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ और सारे चीज़ें अगर मैं यहाँ पे डेली चार्ट स्ट्रक्चर लगाता हूँ, तो एक चीज़ डेली चार्ट स्ट्रक्चर में आपको क्लियरली दिखाई दे रही होगी, IT index दोबारा से एक बाउंस लेके नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो मेरे लिए 33,200, 32,800 मैसिव सपोर्ट है। जब तक ये नहीं टूटता है एग्रेसिवली मैं फ्रेश सेल ऑफ नहीं करूंगा IT index में, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मेटल्स की अगर हम बात करते हैं तो बिल्कुल साइडवेज कंसोलिडेशन में और एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। अगर 6000 के ऊपर 5900 के ऊपर ही ये ब्रेकआउट होता है, बट मैं थोड़ा सेफ साइड में आपको देता हूं, अगर मेटल इंडेक्स 6000 के ऊपर डेली कैंडल क्लोज आपको देता हुआ दिखाई देगा, आप देखेंगे मेटल्स में दोबारा से वो शाइनिंग आएगी, एक बड़ा ब्रेकआउट हमें मेटल इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। ऑटोज की अगर हम बात करें, ऑटो सेक्टर की अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके ऊपर अगर ऑटो सेक्टर निकलता है तो बहुत बड़ा ब्रेकआउट होगा। ये एरिया है लगभग 12,100 का। लास्ट एटीएच जो इसने 2018 के आसपास लगाया था वो भी इसी एरिया के आसपास था। तो 12,000, 12,400 के ऊपर अगर ऑटो इंडेक्स निकलता है तो बहुत बड़ा ब्रेकआउट होगा और इसके बाद ही आपको फ्रेश तेज़ी देखने को मिलेगी। तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं ऑटो सेक्टर के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स जिनके ऊपर आपको वॉच आउट करके रखना है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।